नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iffco कंपनी के एक प्रोडक्ट all rounder के बारे में। जैसे नाम से ही पता चलता है all rounder, यह फसलों में कीट, रोग व ग्रोथ तीनों को साथ ही करता है। इसमें क्या क्या कंपोजिशन पाया जाता है, यह किस प्रकार से काम करता है और इसको प्रयोग करने से क्या फायदे देखने को मिलते हैं और इसको प्रयोग करने का सही समय क्या होता है और इसको किन किन फसलों में प्रयोग किया जा सकता है और इसकी डोज व प्राइस क्या होती है, सारी जानकारी इस वीडियो में हम साझा करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहें और यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसी ही जानकारियां आगे भी मिलती रहें। iffco all rounder product एक तरह का organic product है। all rounder में फसलों में लगने वाली बीमारियां व कीटों को कंट्रोल करने की क्षमता पाई जाती है और साथ ही यह एक प्लांट टॉनिक का भी काम करता है। यह पौधे की ग्रोथ भी कर सकता है। all rounder एक विशेष रूप से तैयार किया गया एक माइक्रोबियल कंसोर्टिया है। all rounder को कुछ ऐसे सूक्ष्म जीवों के द्वारा तैयार किया गया है जो पौधों के तनों व पत्तियों में हमला करने वाले रोगजनक जीवाणु व फफूंद को नष्ट करने के गुण पाए जाते हैं। एक तरह से यह फंगिसाइड और insecticide कहा जा सकता है। all rounder में डबल एक्शन फार्मूला होता है। रोगों व कीटों से तो फसल को बचाता ही है, साथ ही फसल की ग्रोथ भी करता है। यह फसल की उपज को बढ़ाने का कार्य भी करता है। फसल की सभी समस्याओं का समाधान एक उत्पाद के द्वारा किया जा सकता है। iffco all rounder को सभी तरह की फसलों में प्रयोग किया जा सकता है, जैसे सब्जी वाली फसलें, मिर्च, टमाटर, बैंगन, फूल गोभी, पत्ता गोभी, लहसुन, प्याज और अन्य फसलें सोयाबीन, आलू, मटर, प्याज, सेब, अनार, अंगूर, केला आदि सभी तरह की फसलों में इसका हम प्रयोग कर सकते हैं। और इसके साथ ही iffco all rounder को ऑर्गेनिक फार्मिंग और गार्डनिंग में भी बहुत अच्छा उपयोग किया जा सकता है। जो लोग किचन गार्डनिंग करते हैं तो उनको अलग-अलग प्रोडक्ट लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो all rounder का प्रयोग अपनी फसलों पे समय-समय पे कर सकते हैं। all rounder को प्रयोग करने की विधि व डोज क्या होती है? iffco all rounder को फसलों में कई तरह से प्रयोग किया जा सकता है। पहला है सीड ट्रीटमेंट के द्वारा। all rounder को प्रयोग करने से बीजों का जमाव अच्छा होता है और शुरुआती रोग व कीटों से सुरक्षा मिलती है। बीज उपचार करने के लिए 20 एम एल all rounder को 1 केजी बीज के लिए प्रयोग किया जाता है। दूसरा है फोलियर स्प्रे के द्वारा। all rounder को फसलों के ऊपर स्प्रे के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है। इसके लिए 10 एम एल प्रति लीटर पानी के आधार पर घोल तैयार करके फसलों में आवश्यकता अनुसार इसके स्प्रे किए जा सकते हैं। तीसरा है ड्रिप के द्वारा। all rounder को 1 से 2 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से ड्रिप में भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। चौथा है सॉइल एप्लीकेशन में all rounder को मिट्टी में भी प्रयोग किया जा सकता है। all rounder को मिट्टी में प्रयोग करने से जो भी हानिकारक बैक्टीरिया व फफूंद मिट्टी में उपलब्ध होते हैं उनको यह नष्ट कर देता है और जो भी मृदा जनित बीमारियां होती हैं, जो मिट्टी के द्वारा बीमारियां फसलों में उत्पन्न होती हैं, उनसे बचाव मिलता है। इसके लिए 1 से 2 लीटर all rounder को 200 केजी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट में मिक्स करके अच्छे से छायादार स्थान पे रख दिया जाता है और इसमें 20 से 25 परसेंट नमी बनाए रखी जाती है और इसको 10 से 15 दिन तक की छाया में रखा जाता है और उसके बाद में फिर इसको खेत में बुआई करने से पूर्व या रोपाई करने से पूर्व खेत में प्रयोग किया जाता है। ऑलराउंडर को कभी भी केमिकल के साथ में मिक्स करके प्रयोग नहीं करना। इसके अगर हम प्राइस की बात करें तो इफ्को की तरफ से किसानों के लिए एक लीटर ऑलराउंडर का प्राइस पाँच सौ रुपये रखा गया है, जो कि इफ्को के स्टोर से उपलब्ध हो जाता है। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।